जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं अध्ययन केंद्र और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं LUCENT OBJECTIVE का बुक, जिसमें हमारा चल रहा है अभी CHEMISTRY और आज हम पढ़ रहे हैं फोर्टीन एक्सरसाइज मीन्स लास्ट है, कार्बनिक रसायन ऑर्गेनिक CHEMISTRY. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साथ ही कई सारे प्रश्न है इसके, अप्रॉक्स 230 प्रश्न है, तो इसको हम पूरा कवर करेंगे। ध्यान से देखिएगा, कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे। साथ ही मुझसे जुड़ने के लिए मीन्स अगर मुझे मैसेज करना होगा तो उसके लिए आप ये इंस्टाग्राम ज्वाइन कर लो। ओके, इंस्टाग्राम पे सर्च करना होगा टेयरलेस KumaR, यानी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको किसी भी वीडियो के रिगार्डिंग कोई दिक्कत आ रही है, प्लेलिस्ट नहीं मिल रहा, तो वो वहाँ पे अगर आप कमेंट करोगे तो मुझे वहाँ पे शेयर करना आसान होता है, तो आपको आसानी से वहाँ वीडियो मिल जाएगा। साथ ही एवरी सिंगल वीडियो जो मैं बनाता हूँ उसको मैं वहाँ शेयर करता हूँ, तो कोई भी वीडियो आपको नहीं छूटेगा, तो उसको भी ज़रूर ज्वाइन कर लें। तो चलो स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से, ध्यान से देखना है। जीवन शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किस रसायन या किस वैज्ञानिक ने किया? जीवन शक्ति के सिद्धांत का वर्जिलियस ने किया, वर्जिलियस। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? पहला कार्बनिक यौगिक है यूरिया। यूरिया, इसमें कार्बन का मात्रा जिसमें आ गया ना वो हुआ कार्बन। तो कार्बनिक यौगिक पहला कौन सा है जो प्रयोगशाला में संश्लेषित हुआ, वो कौन सा हुआ? यूरिया। फार्मूला इसका कई बार रिपीट किया हूं, N H two C O N H two. Okay, कहीं कहीं आपका ऐसा भी लिखा रहता है N two H four C O, ठीक ना। तो ये भी यूरिया का ही फार्मूला है, इसको थोड़ा सिंक्रोनाइज करके लिख दिया गया है। तो ऐसा भी आपके एग्जाम में रहेगा तो उस पर टिक कर लेना। कार्बनिक यौगिक में कार्बन परमाणु के चारों संयोजकताएं एक समचतुष्फलक के चारों किनारे की ओर दृष्ट होती है तथा कार्बन केंद्र में होता है। यह विचार सबसे पहले किसने दिया? यह दिया गया था लिबेट और वांट हॉफ के द्वारा। मीन्स कोई भी आप जैसे मीथेन ही लिखते हो तो इस प्रकार लिखते हो ना, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच, मीन्स कार्बन क्या है? केंद्र में है। कार्बन क्या है? केंद्र में होता है, सेंटर में होता है। ये कहा गया था लिवेन और वांट हॉफ के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? सबसे अधिक है सेलुलोज, क्योंकि जितने भी प्लांट आप देखते हो ना, घास से लेकर बड़े प्लांट तक, सब में सेलुलोज है। तो सबसे अधिक कौन सा कार्बनिक यौगिक है? सेलुलोज। साथ ही याद रखना होगा कि सेलुलोज क्या है? एक कार्बनिक यौगिक है। Option number D. निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिक में मिलते हैं? कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिक, नाम से क्लियर, कार्बनिक, तो कार्बन इसमें होगा ही। Option number A.
कपूर जिसे कैम्फर कहते हैं, किस विधि के द्वारा इसे शुद्ध किया जाता है? ऊर्ध्वपातन, सब्लिमेशन के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। सब्लिमेशन क्या होता है या ऊर्ध्वपातन क्या होता है? डायरेक्ट ठोस से अगर गैस में कन्वर्ट हो गया तो वो क्या हो गया? सब्लिमेशन। ओके, कपूर, कपूर जो होता है उसमें यही होता है, ऊर्ध्वपातन होता है। आगे प्रश्न है, एनिलीन के शुद्धिकरण के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? भाप स्रवन, भाप स्रवन, ऑप्शन नंबर ए। कार्बनिक यौगिक C H three O H का आई यू पी ए सी नाम क्या है? आई यू पी ए सी नाम मीन्स इंटरनेशनल उसका नाम क्या है? मिथेनॉल, मिथेनॉल, मिथेनॉल का केमिकल फार्मूला क्या हो गया? सी एच थ्री ओ एच, और इसका आई यू पी ए सी नेम क्या हो गया? मिथेनॉल। एथिलीन का आई यू पी ए सी नाम क्या है? इथिलीन का आई यू पी ए सी नाम क्या है? Ethene, ethene, option number A. Acetylene का आई यू पी ए सी नाम क्या है? एसिटिलीन का है ethyne, ethyne, option number B. देखो ये अगर नामकरण करने में दिक्कत हो रही है ना, तो क्लास टेन का मैंने ऑलरेडी डाला है CHEMISTRY, पूरा पार्ट नहीं डाला हुआ है अभी तक, मैं डाल दूंगा उसको, उसको देखोगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि सब टेंथ में पढ़े हो आसानी से। और साथ ही जब मैं CHEMISTRY करूंगा ना, इसके बाद CHEMISTRY करूंगा LUCENT सब्जेक्टिव का, तो वहाँ भी मैं क्लियर किसका क्या फार्मूला होता है सब तरीके से बताऊंगा। ग्यारहवां प्रश्न, आई यू पी ए सी प्रणाली के अनुसार C two H five O H का रासायनिक नाम क्या है? तो सी टू मतलब इथे पे आ जाएगा, ठीक ना, तो प्रोपेन तो जाएगा नहीं, इथे पे आएगा, मीन्स मीथेन, इथेन, प्रोपेन ऐसा होता है ना, प्रोपेन में कार्बन तीन होना चाहिए, सी टू है तो इथेन होना चाहिए, सी वन होगा तो प्रो होना चाहिए, ठीक ना, तो यहाँ पे इथे पे होगा, ethanol, ethanol, option number B. Chloroform का आई यू पी ए सी नाम क्या है? क्लोरोफॉर्म का आई यू पी ए सी नाम क्या है? ट्राइक्लोरोफॉस्फेट, ट्राइक्लोरोमीथेन, सॉरी, क्लोरोफॉर्म का रासायनिक नाम क्या है या आई यू पी ए सी नाम क्या है? Chloro trichloromethane, trichloromethane, option number A. Chloral का आई यू पी ए सी नाम क्या है? क्लोरल का आई यू पी ए सी नाम है ट्राइक्लोरोइथेनल, ट्राइक्लोरोइथेनल। फिर से एक बार रिपीट कर लो, क्लोरोफॉर्म का ट्राइक्लोरोमीथेन और क्लोरल का ट्राइक्लोरोइथेनल। निम्नलिखित में से कौन एक कार्बनिक यौगिक है? क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म एक कार्बनिक यौगिक है। फिनॉल एक डैश यौगिक है। फिनॉल कैसा यौगिक है? Aromatic, aromatic, option number B. Alcohol में पाया जाने वाला अभिक्रियाशील मूलक कौन सा है? अल्कोहल में पाया जाने वाला अभिक्रिया मूल कौन सा है? ओ एच, ओ एच अल्कोहल को रिप्रेजेंट करता है। एल्डिहाइड में पाया जाने वाला अभिक्रियाशील मूलक कौन सा है? एल्डिहाइड में होता है C H O, C H O. ये आपको याद रखना होगा, अल्कोहल के लिए ओ एच, एल्डिहाइड के लिए सी एच ओ। कीटोन के लिए कौन सा मूलक अवस्थित होता है? कीटोन के लिए होता है C double bond O, C double bond O.
कार्बोक्सिलिक एसिड में उपस्थित अभिक्रिया मूल कौन सा होता है? इसमें होता है C O O H, C O O H, option number B. कार्बनिक यौगिक को रासायनिक गुण प्रदान करने वाला समूह कौन सा है? कार्बनिक यौगिक को रासायनिक गुण प्रदान करने वाला समूह कौन सा है? क्रियाशील समूह, क्रियाशील समूह, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। सजातीय श्रेणी का कोई भी सदस्य अपने से अगले या पिछले सदस्य के गुणसूत्र से कितने का अंतर दिखलाता है? यह अंतर दिखलाता है सी एच टू का, सी एच टू का, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन समजात है? इसमें से कौन सा समजात है? होमोलोगियस, होमोलोगियस मतलब समजाती होता है, तो कौन सा है? सी एच फोर और C two H six, C two four और सी मीन्स मीथेन और तेईस नंबर प्रश्न है, मिथाइल अल्कोहल का समजात है, मिथाइल अल्कोहल का समजात है ethyl alcohol, ethyl alcohol, option number A यहाँ सही है। सजातीय श्रेणी के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? सजातीय श्रेणी के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पे गलत है? तो एक सजातीय श्रेणी के सदस्यों के भौतिक गुणों में क्रमिक परिवर्तन नहीं होता, तो ये गलत है, परिवर्तन होते रहता है। जबकि सही क्या सब है? किसी सजातीय श्रेणी के सभी सदस्यों के एक गुण सामान्य सूत्र द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। सजातीय श्रेणी का कोई भी सदस्य अपने से अगले या पिछले सदस्य के अनुसूत्र से सी एच टू का अंतर दिखाता है, जैसा कि इसमें अभी हम लोग देखे थे। किसी सजातीय श्रेणी के सभी सदस्य समान रासायनिक गुण प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पे तीनों कथन सही है, एक कथन गलत था, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे वो आपका आंसर होता। संतृप्त हाइड्रोकार्बन का रासायनिक सूत्र क्या है? संतृप्त हाइड्रोकार्बन का रासायनिक सूत्र C N H two N plus two. ये कोशिश करो सारा याद करने का, ये पूरा। संतृप्त हाइड्रोकार्बन का सामान्य सूत्र क्या है? C N H two N plus two, C N H two N plus two. आगे एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या होता है? Alkyne C N H two N minus two. जैसे एल्काइन है ना, तो मिथाइन, प्रोपाइन, ब्यूटाइन ऐसा कुछ होगा, तो उसके लिए वही फार्मूला है C N H two N minus two, C N H two N minus two, C N H two N minus two. Alkene के लिए C N H two N minus one, C N H two N minus one, C N H two N minus one alkene के लिए। अब यहाँ प्रोपेन दिया गया है, प्रोपेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? प्रोपेन का क्या हो जाएगा? C A propane, methane, ethane, propane means तीसरा नंबर पे आता है ना, तो C three H eight, C three H eight means इस पे कौन सा लगेगा? C N H two N plus two, okay, C N H two N plus two, तो क्या हो जाएगा ये सी थ्री एच एट। एसिटिलीन का मूलानुपाती सूत्र क्या होता है? एसिटिलीन का, एसिटिलीन का क्या हो जाएगा? C H, C H, option number A. निम्न में से किन दो कार्बनिक यौगिक के मूलानुपाती सूत्र समान होते हैं? किसका समान होगा? एसिटिलीन और बेंजीन का, एसिटिलीन और बेंजीन का, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है।
बेंजीन एवं एसिटिलीन के, बेंजीन और एसिटिलीन के अणुसूत्र भिन्न परंतु मूलानुपाती सूत्र क्या होते हैं? एक होते हैं। अनुसूत्र कैसा होता है इसका? सी सिक्स एच सिक्स होता है बेंजीन का। ओके, उसी से हाइड्रोजन निकाल लोगे तो C six C six H five हो जाता है बेंजीन का, सिक्स है। किसी यौगिक का मूलानुपातिक सूत्र सी एच टू ओ एवं अणुभार सिक्सटी है, उस यौगिक का अनुसूत्र क्या होगा? उस यौगिक का अनुसूत्र है C two H four O two, C two H four O two, option number B. किसी ठोस पदार्थ के बिना द्रव्य में सीधा बदले वाष्प में बदल जाता है, मीन्स द्रव्य में नहीं बदलता, ठोस से डायरेक्ट वाष्प बन जा रहा है, तो वो क्या हो गया? सब्लिमेशन, ऊर्ध्वपतन, जैसा कि कपूर होता है। कार्बनिक यौगिक के सूक्ष्म जीवों द्वारा धीरे धीरे अपघटित होने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं किण्वन, किण्वन, ऑप्शन नंबर डी। कम वाष्पशील उच्च क्वथनांक वाले जटिल उच्च हाइड्रोकार्बन के ताप द्वारा कम क्वथनांक वाले सरल हाइड्रोकार्बन में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसे हम कहते हैं संघनन, कंडेंसेशन, ऑप्शन नंबर बी। ठोस कपूर से वाष्प बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाएगी? ऊर्ध्वपतन। दही को, सॉरी, दूध को दही के रूप में खट्टा करने का एक उदाहरण है। दूध जो खट्टा होकर दही बनता है वो किसका उदाहरण है इसमें से? तो वह है किण्वन का। जहाँ भी जीवाणु विषाणु इंडल्ज हो जाए ना, हालांकि विषाणु नहीं होता, जीवाणु ही होता है, तो वहाँ पे किण्वन आ जाता है। किण्वन का उदाहरण है, इसमें से किण्वन का उदाहरण कौन सा है? तो दूध का खट्टा होना, गन्ने से शराब बनना, गीले आटे का खट्टा होना, सब में क्या बैक्टीरिया इंक्लूड है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। बहुलीकरण, पॉलीमराइजेशन के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है, मीन्स कौन सा कथन गलत है? तो इसमें भिन्न भिन्न प्रकार के अणु परस्पर संयोग करते हैं, ये गलत है। सही क्या सब है? यह एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया है। बहुलक यौगिक का अनुभार आरंभिक यौगिक के अनुभार का पूर्ण गुणांक होता है। इसमें कार्बन परमाणु नया बंधन नहीं बना सकता। तो यहाँ पे बी कथन आपका गलत है, वही आंसर बनेगा यहाँ पे। बहुलीकरण का उदाहरण है, बहुलीकरण का उदाहरण है फॉर्मल्डिहाइड का ट्राइऑक्सेन में परिवर्तन। फॉर्मल्डिहाइड का ट्राइऑक्सेन में परिवर्तन, ये बहुलीकरण का उदाहरण है। एथिलीन के पॉलीएथिलीन का बनना, एथिलीन से पॉलीएथिलीन का बनना किस प्रकार का अभिक्रिया है? यह है बहुलीकरण का अभिक्रिया, बहुलीकरण, ऑप्शन नंबर बी। लकड़ी के भंजक आसवन से प्राप्त होता है, लकड़ी के भंजक आसवन से पायरोलिसिस एसिड प्राप्त होता है, ऑप्शन नंबर सी। आगे प्रश्न है, ऐसे कार्बनिक यौगिक जिसके अणुसूत्र समान होते हैं परंतु संरचनात्मक सूत्र भिन्न भिन्न होते हैं, वो क्या कहलाते हैं? उसे कहते हैं समावयवी, समावयवी, ऑप्शन नंबर सी। समावयवी यौगिक भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, समावयवी यौगिक भिन्नता प्रदर्शित करता है किसमें? इसमें अनुसूत्र तो समान होता है पर वन मिनट, हम्म, फिर से रिपीट कर लो इसको। चौवालीसवां प्रश्न, समावयवी यौगिक भिन्नता प्रदर्शित करता है। समावयवी यौगिक कौन सा था? तो ऊपर पढ़े थे, जिसमें अनुसूत्र क्या हो, समान हो, अनुसूत्र समान हो और कंस्ट्रक्शन सूत्र जो होता है, संरचना सूत्र, वो क्या हो, अलग अलग हो। तो भिन्नता किसमें होगा? संरचनात्मक सूत्र में। ऑप्शन नंबर बी। समावयवी यौगिक भिन्नता प्रदर्शित करता है, सेम प्रश्न है, किसमें? संरचनात्मक में। तो संरचनात्मक तो नहीं दिया गया, तो क्या हो जाएगा? भौतिक गुणों में, भौतिक गुणों में। ऑप्शन नंबर यहाँ ए सही है। याद रखिएगा, रासायनिक गुण सेम होता है उसका और अनुसूत्र तो सेम होता ही है। निम्नलिखित में से कौन समावयवता प्रदर्शित करता है? समावयवता प्रदर्शित करता है ब्यूटेन। ब्यूटेन ये वही गैस है जो एलपीजी में डाला जाता है, एलपीजी में। साथ ही मरकेप्टन मिलाया जाता है गंध के लिए। 47 नंबर प्रश्न है, नॉर्मल ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन है। नॉर्मल ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन क्या है? Chain isomer, chain isomer. Option number B. Petrol जिसे मोटर गाड़ी के ईंधन के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, किसका मिश्रण होता है? ये मिश्रण होता है हाइड्रोकार्बन का। ये भी पूछा गया प्रश्न था 2018 में जो एग्जाम हुआ था उसमें ये, सॉरी 19 में हुआ था, ये पूछा गया प्रश्न था कि पेट्रोल जिसे मोटर गाड़ी के ईंधन में प्रयुक्त होता है किसका मिश्रण है? हाइड्रोकार्बन का। पेट्रोलियम के विभिन्न अवयव किस विधि द्वारा अलग किए जाते हैं? पेट्रोलियम के विभिन्न अवयव किस विधि के द्वारा अलग किए जाते हैं? प्रभाजी आसवन विधि से, प्रभाजी आसवन विधि से। ऑप्शन नंबर सी। जब पेट्रोलियम को गर्म किया जाता है तो सर्वाधिक मात्रा में निकलने वाला वाष्प होता है। जब पेट्रोलियम को गर्म करते हैं सबसे अधिक निकलता है petroleum ether, petroleum ether. Option number D. द्रव्य सोना लिक्विड गोल्ड के नाम से किसे जाना जाता है? लिक्विड गोल्ड कहते हैं पेट्रोलियम को, petroleum. Option number A. Petrocrops में मुख्य रूप से पाया जाता है, पेट्रोक्रॉप्स में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? हाइड्रोकार्बन्स और लिपिड्स, हाइड्रोकार्बन और lipids. Option number D. Petroleum उत्पाद कुछ पादपों के लेक्टस में उपस्थित कम अणुभार के हाइड्रोकार्बन के जलीय भंजन द्वारा प्राप्त किए जाते हैं। ऐसे पादप किस कुल से संबंध रखते हैं? ऐसे पादप का संबंध है यूफोरबियासी से। ऑप्शन नंबर सी। मिट्टी का तेल का संगठक इसमें से कौन सा है? मिट्टी का तेल का C eleven C sixteen, C eleven C sixteen. Option number C. Gasohol जो मोटर गाड़ियों में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है वो किसका मिश्रण होता है? वो पेट्रोल और अल्कोहल का, पेट्रोल और अल्कोहल का मिश्रण होता है गैसोहोल। भारी वाहनों में डीजल का उपयोग किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि उच्च क्षमता और आर्थिक बचत के लिए इसकी कैपेसिटी भी उच्च होती है और खर्चा भी इसमें कम होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही है। पेट्रोल की गुणवत्ता किससे अभिव्यक्त की जाती है? ऑक्टेन नंबर से, ऑक्टेन संख्या से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा।
अच्छे अपस्फोटरोधी यौगिक की ऑक्टेन संख्या का मान कितना होता है? ऑक्टेन संख्या का मान इसमें पूछा जा रहा है कितना होगा, तो वो उच्च होगा। जितना उच्च होगा उतना अच्छा क्या होता है, वो विस्फोटक या अच्छा मीन्स वो गुणवत्ता उसका माना जाता है। 59 नंबर प्रश्न है, पेट्रोल में स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसका इस्तेमाल करते हैं? टेट्राएथिल सीसा का, टेट्राएथिल सीसा का। पेट्रोल में प्रयुक्त होने वाला सबसे अच्छा अपस्फोटरोधी यौगिक कौन सा है? क्यों इसे हम क्या मिलाते हैं? Lead tetraethyl, lead tetraethyl, यही पढ़े थे, टेट्राइथाइल सीसा को ही लेड टेट्राइथाइल कहा जाता है, ये हम पेट्रोल में मिलाते हैं। पेट्रोल स्टेशन पर बिकने वाला पेट्रोल मिश्रित गैसोलीन होता है, मिश्रित करने पर उसमें क्या होता है? पेट्रोल का जो अपस्फोटरोधी गुण होता है वो बढ़ जाता है, ऑप्शन नंबर ए। साथ ही कार्बन मोनोऑक्साइड छोड़ने की कैपेसिटी भी उसकी बढ़ जाती है, तो वो हार्म करता है। गैसोलीन के नमूने की गुणवत्ता का पता कैसे लगता है? गैसोलीन के नमूने की गुणवत्ता का पता कैसे लगता है? तो उसके ऑक्टेन संख्या से, ऑक्टेन संख्या से, ऑप्शन नंबर सी। विमानन गैसोलीन में ग्लाइकोल मिलाया जाता है क्योंकि यह पेट्रोल के हिमीभवन को रोकता है, ताकि पेट्रोल ठंडा ना हो जाए, मीन्स जम ना जाए, ऑप्शन नंबर सी। पेट्रोलियम से प्राप्त होने वाला मोम है वो है पैराफिन मोम, पैराफिन मोम पेट्रोलियम से प्राप्त होता है। एस्पर्मेटी मोम कहाँ से प्राप्त होता है? एस्पर्मेटी मोम प्राप्त होता है व्हेल से, व्हेल, ऑप्शन नंबर डी। व्यापारिक व्यापारिक वैसलीन किससे निकाला जाता है? वैसलीन जो हम लोग लगाते हैं शरीर में, तो व्यापारिक वैसलीन किससे प्राप्त होता है? ये होता है पेट्रोलियम से, पेट्रोलियम से। यहाँ पे वेल मछली की बात की जा रही है, स्पर्मेटी मोम जो होता है। पैराफिन किसका उत्पादक है? पैराफिन किससे मेनली प्राप्त होता है? ये होता है पेट्रोलियम परिशोधन से, पेट्रोलियम परिशोधन से। पेट्रोल से कई सारे प्राप्त होते हैं, जैसे हम लोग ये कोयला यूज करते हैं सजावटी के लिए, वो भी मीन्स होता है, प्लास्टिक होता है, बहुत कुछ प्राप्त होता है पेट्रोलियम से। पेट्रोल का मुख्य संगठक क्या है? पेट्रोल का मुख्य संगठक है octane, octane, option number B. Petroleum में समांगी मिश्रण रहता है, पेट्रोलियम में समांगी मिश्रण होता है हाइड्रोकार्बन का। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, पता नहीं क्यों पर पिछले साल बहुत बार पूछा गया प्रश्न था ये। पेट्रोलियम का समांगी मिश्रण है हाइड्रोकार्बन। सभी एलिफेटिक यौगिक का जन्मदाता किसे माना जाता है? जो भी एलिफेटिक यौगिक है उसका जन्मदाता मीथेन को माना जाता है, मीथेन को, ऑप्शन नंबर ए। मीथेन अणु की आकृति कैसी होती है? मीथेन अणु की आकृति समचतुष्फलकीय होता है, ऑप्शन नंबर डी। मीथेन अणु में कार्बन और हाइड्रोजन के बीच के बंधन कोण कितना डिग्री का होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो 109 डिग्री और 28 मिनट, 109 डिग्री 28 मिनट का। मीथेन के मीथेन के विषय में कौन सा कथन यहाँ पे सही दिया गया? सारे कथन सही है। मीन ये दलदली स्थानों के नीचे दबे हुए वनस्पति जीवों या अणुओं सॉरी जीवाणुओं के विच्छेदन से उत्पत्ति होता है। दलदल में होता है, इसलिए इसको मार्स गैस भी कहा जाता है, मार्स गैस। यह संतृप्त हाइड्रोकार्बन श्रेणी का प्रथम सदस्य होता है, इसे मार्स गैस भी कहा जाता है। तो ये सेम ही है। तो आंसर क्या बन जाएगा यहाँ पे? डी है। एल्यूमिनियम कार्बाइड पर जल की प्रतिक्रिया से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? एल्यूमिनियम कार्बाइड पर अगर जल से प्रतिक्रिया करवाएंगे तो कौन सा गैस मिलेगा? मीथेन मिलेगा, मीथेन, ऑप्शन नंबर ए। प्रयोगशाला में मीथेन गैस बनाई जाती है, प्रयोगशाला में मीथेन गैस बनाया जाता है सोडियम एसीटेट को सोडा लाइम के साथ गर्म करके, ऑप्शन नंबर ए सही है। निम्नलिखित में से किस गैस को मार्स गैस के नाम से जाना जाता है? मार्स गैस के नाम से मीथेन को, methane, option number A. Septic tank से निकलने वाली गैस के मिश्रण में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? इसमें होता है methane, methane, option number A यहाँ पे सही है। गोबर गैस का मुख्य अवयव क्या है? गोबर गैस का मुख्य अवयव क्या हो जाएगा? Methane, methane, option number B. प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? प्राकृतिक गैस का भी मीथेन, मीथेन। और बायोगैस का मुख्य अवयव कौन सा हो जाएगा? मीथेन, ऑप्शन नंबर बी। तो याद रखना मीथेन को ही बायोगैस, प्राकृतिक गैस, गोबर गैस सब कहा जाता है, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है। टोटल अस्सी प्रश्न मैंने कंप्लीट किया। एक्सरसाइज में टोटल दो सौ पैंतीस है, मीन दो सौ चालीस समझो, तो अस्सी अस्सी करके दो वीडियो और बनेगा आपका, तब CHEMISTRY आपका कंप्लीट होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।